कि गुड़ मॉनिंग स्टुएंट्स लास्ट क्लास तक हमने सदिस के बारे में थोड़ी सी बेसिक सी जानकारी पड़ी थी जिसके अंदर हमने पढ़ा था कि सदिस क्या होता है सदिसों के परकार और आपकी जो 10.1 की एक्सराइज है उसके अंदर सिर्फ इतनी सी बात हैं कि आपको यह पता होना चाहिए कि जो टाइप सफ वेक्टर हो आपको पता माची सदिसों के परकार थोड़ा सा देख लोगे तो ऐसे कुस्तने उसमें यही पुछा गया है जो मैंने करवा भी दिए लास्ट क्लास में आपको कि सदिसों के कौन-कौन सा यह सदिस प्रकार का सदिस क्या होता है अब इसके बाद में आगे जो हम पढ़ेंगे 10.2 के अंदर सबसे पहले आपन देखते हैं दिक अनुप कोच जाएं सबसे फिरेंगे कि क्या होती है दिक जाएं यह आपके घृति काम आएगा तो सबसे घंद को जे क्या होती क्या होती है तो सबसे पहले जैसे मनική कि यह है आपकी y-axis 3D के अंदर यह अक्स अक्सिस और यह तीसरी अक्सिस है जेड़ अक्सिस यह तीन मिर्देशी एक्सें अब कोई सदीस है ओपी सदीस यह मूल बिंदू को है और को इस बिंदू यहां पर पी है तो यह हो गया आपका ओपी सदीस अब यह चो ओपी सदीस है वो तीनों एक्सिसों के साथ को इनको यह अंगल बनाता है जैसे मालो कि यह जो ओपी सदीस है वह एक्सिस के साथ कौन बना रहा है एल्फा वाइ एक्सिस के साथ कौन बना रहा है बीटा और जेड एक्सिस के साथ ये एंगल बना रहा है गामा तो किसी भी सदिस द्वारा जो तीनों एक्सिस हैं निर्देशी एक्सें अक्सिस वाय एक्सिस और जेड अक्सिस इन अक्सों के साथ जो बनाया गया कौन होता है वो कहलाता है द जेङने कोर्ण यहाँ पर जो अल्फा बीटा और गामा है इलफा बीटा और गमा यह अल्फा बीटा ओर गामा I यह कहलाते हैं दिक्ट के कहलाते हैं डारेक्शन एंगल और इन कौनों की जो को जाए है याocosy two sign को सैन्ड वेजुन का बस इन कोणों की जो को जाएन वो कहलाती है डिक्ट का अदिक्ट हो जाएं तो दिख को जा क्या हो जाएंगी इसकी कोस अलफा कोस बीटा और को से गामा आपको इतना सधान रखना है कि यह सब आप यह अपने अगरे दुबारा से पढ़ेंगे आप तो यह देख लो कि कोई भी जो सदिस है वो तीनों निर्देशी अक्सों के साथ जो एंगल बनाता है अलफा बीटा और गामा इसकी जो को साइन है इसकी जो को साइन है को साइन का मतलब कोस या दिक को जाएं तो यह कहल till ano आपके पास है अक्साइए प्लस का w jam जे कएप और प्लस का JD गेगें यहापका एश को सभी से अब इससते cranis में जो यह अक्स से y और z हैं जिनको हम अबस्त करिसक था कि यह सदिस करना कि पिछली क्लास्वें में हमने देखा है कि किसी सदिस के अदिस गटक और सदिस गठक, तो यहां पर जो ये X, Y, और Z है, ये कहलाते हैं इसके अधिस गठक, और यदि इन के साथ हम I, C, J, I, or के के लगा देते हैं, तो वो बन जाते हैं सदिस गठक तो ये जो अधिस गठक है, ये कहलाएगे अपने दिक अनूपाथ दिक के अनुपात यह जो अदिस घटक हो क्या कलाएंगे यह कलाएंगे इसके दिक अनुपात तो कोई भी सदिस अगर आपको दिया गया है तो उसके दिक अनुपात क्या होगे तो उसके दिक अनुपात हो जाएंगे अपने पास से आप यह देखने ना कि उसके जो अदिस घ कि डिक कोजिया के लिए हम करेंगे कि सबसे पहले जो भी आपको सदिस दिया गया उसको आप एकांग सदिस में चेंज कीजिए जो भी आपको सदिस दिया गया उसको आप चेंज करो किसमें एकांग सदिस में और एकांग सदिस में चेंज करने के बाद में जैसे मालनों कि यह A सदिस हैं, A सदिस की दिसा में A कांग सदिस आप निकालोगे, तो A कांग सदिस हम पिछली क्लासों में हमने पढ़ा है, अपन क्या करेंगे, कि A सदिस के अंदर इसी के परिमान का हम क्या करेंगे, भाग देंगे, तो क्या बन जाएगा ये, ये A की दिशा में A की अनुदिस A की तरफ ये बन जाएगा A कांग के सदिस तो यहाँ पर अगर हम इसका A कांग सदिस निकालें तो A कैप is equal to A सदिस क्या है X I कैप और प्लस का Y J कैप और प्लस का Z के कैप और इसमें A के परिमान का भाग देना है परिमान निकालना आपको आता होगा A का परिमान क्या हो जाएगा अंडरूट अक्सी स्क्वाइर प्लस Y स्क्वाइर प्लस से जेड़ स्क्वाइर तो इसका परिमान हो गया अपने पास और प्लस का जेड़ी स्क्वेर इंटू जे कैफ और प्लस जेड़ बटे अंडरूट अक्स स्क्वेर प्लस का वाई स्क्वेर प्लस का जेड़ी स्क्वेर के कैफ ठीक है तो देखो इसके दिकनुपात तो थे अक्स वाई और जेड़ ये तो थे इसके दिकनुपात अक्स प्लाइब स्का घ्रीज्ट इसकार से दूसरा यृइब एडर कम लिए नडर रूटा सुभार मस्की स्वाइब ऑई स्काल भूच रूट शोट प्लिशनी स्क्या आप्ते अन्डर मुस्त पूंच। इसका हमें उप फ्र हेवो have EU उर यह एक्सन आय और अंगर इसको एक हंक सदी में चैन्ज कर लेते हो यदि आप इसको एकांक सदी में चमे करने के बाद में सब्सक्राइब यह एक पता लग जाएगा कि देख प्रिख ka n में सबन्दि पातने सकते होग mixer कोया तो एक सब्सक्राइब के पार सगार यह कंद तो यहां तो यहां थोड़ा से बनेटाहूं इतना दहान रखना आप जैसे मानलों कि आपको एकट सब्सक्राइब आप से पूछे कि इसके दिक अनुपात कि अगर इसकी दिक अनुपात की बात की जाए तो आप यह देखो एस अगर सब्सक्राइब यहां पर इसके जगानुपात हो जाएंगे 3-1 और 2 यह हो जाएंगे गणनुपात और वैसे ए बीसे पाइब से से लिटते हैं किसे में चेंज करोगे एक आंक सदिस में एक आंक सदिस में चेंज करोगे तो एक कैप क्या हो जाएगा भी एक आंक सदिस में चेंज करने के लिए एक के अंदर उसी के परिमान का भाग दिया जाएगा तो ए सदिस क्या है तीन आई कैप प्लस का जे कैप और प्लस का दो के कै यह वट्ट एका परीमान तो दिखो परिमान हो जाएगा वह कीआ हो जाएगा अंडर Phillips यह सोब्सक्राइब नो उसके बाद में सक्रानी यह स्क्राइर प्लस का एक क्लस जाएगा च्यार हए आपने पास एंडर उन्होंती चयुद तो जब हम A के अंदर उसी के परिमान का भाग देंगे तो यह क्या बन जाएगा एक आंक सदिस बन जाएगा और A cap आपके पास जो आ गया वो क्या आ गया बताइए वो आपके पास आ गया 3 I cap और बटे अंडर उट 14 प्लस एक बटे अंडर उट 14 इंटू J cap और प्लस दो बटे अंडर उट 14 इंटू K cap ठीक है तो यहां पर इसकी जो दिखकोजा होगी वो क्या हो जाएगी तीन बटे अंडरूट 14, एक बटे अंडरूट 14 और दो बटे अंडरूट 14 ये कह conservatives कि इसकी दिक्कोजा कह रहे और अबमने आपको दिक्कोजा को लेंगा चाहलं कि आपर विश्री जहाएं अजित कि पक्लोट ale आपकी पीटा जो है वह आगया आपके पास एक बटे अंडर रूटी 14 और पोस्गामा जो है वह आगया दो बटे अंडर रूटी 14 दो बटे अंडर रूटी जो दिको जाओं को एलेमेंस से भी लिखते हैं यह एलोग गया तीन बटें रूट चौदा एम हो गया एक बटा रूट 14 और एन कितना हो गया दो बटे अंडर रूटी 14 तो आप से सिंपल साइब यह पूछा जाएगा कोई सदिस आप से देखर यह पूछा जाएगा कि आप इसके दिखनुपात बताईए या फिर आप इसकी दिखोजे बताईए वैसे दिखोजे होती किया है को इसको के ओस्यास को क्याते है को सकूछा साइं को साई तो इसकी जो दिखकोज्या हो जाएंगे उसको में लिखेंगे पोश अल्फा चौघटा और कोशी गाम यह हो जाएंगी इसकी दिकोजे अब देखो भी आगए दिक अनुपातों मेरे एक तो दिकोजाओं में समंद्ध वैसे तो हम देख चुके हैं दोबारा से देख लो कि दिक अनुपात और दिकोजाओं में क्या समंद्ध होता है अब दिकनुपाथ वे दिके पुझाओं में समद्ध यह समद्ध हम प्रूप करना आप देखेंगे तब क्लासे साल होगी तब देखेंगा अभी आपके पास चीदा देखलो आपको पॉर्मुला जैसे मालो कि आपके पास कोई सदिस है जिसके दिकनुपाथ आपको दिये सबस्का मालोर आपको दिये गये हैं यह किसी सदिस के दिकनुपाथ है अगर यहां से आप दिकनुपाथ है को अगर देखकोज को और निकलो गीए जाने मने पनातों एकांग सवाइज चेंज कर दोंगी तो वह जोगी और एकांग शादी में अभी आपने को चेंज किया है जैसे मैं इसमें लाश्ट विस्टन के अंदर मैंने यह माना था तो अगर अक्स वाइज एड़ इसके दिकनुपात थे तो इसकी दिकोजे क्या ही अक्स बटा डूटे a square प्लस का B square प्लस का सी स्वेर Dusy fetch, trotot hashtags बीटा को स्वेस बिटा लेका बटे अंदर autre a square रशना कपी स्वेर ट्रेस का से सिवें cloud तीसरी गोhoe को छ पोस्ग महर को सलमा हो जाय सी बट्टे अंडरूट ए स्क्वाइर प्लस का बी स्क्वाइर प्लस का सी स्क्वाइर यह आपसमें समंद में ध्हान रखना किसने से पुछी जाएंगा आप कि दिकनुपाद देकर आप से दिकोजे पूछ लेगा तो आप आराम से निकाल सकते हो या तो आप ऐसा करो कि उसको एकांग सदिस में चेंज कर लो कोई भी सदिस जो आपको दिया गया है उसको आप एकांग सदिस में चेंज करो एकांग सदिस में चेंज करने के बाद में ज जो दिक्कोजाओं के समानुपाती संख्या होती हो क्या गलती है हमेशा वो कलाते हैं दिकनुपात दिकनुपात और दिक्कोजाओं के बारे में हम आगे डिटेल में पड़ेंगे जब अगले एकसे साइज हम पड़ेंगे अगला चेप्टर हम पड़ेंगे तो आपर हम ये भ निकाली जाएगी जैसे मानलों कि आपको दिया गया है अभी अपने शर्चा भी एक किसंग विया एशी बराबर जैसे आपको देदिया पाँचाई कैफ प्लस का जे कैफ और प्लस का सभुष एक और नो देखो एक लागला सभिसी का मान आ गया एक और नो क्या निकाल लूँ पिर आप दिडह कर दोगे अखर दूंगे या फिर इसी को आप किसमी चेंज कर दोगे करांग सभी एक जा Pew अंदर उसी के परिमान का हम क्याले में भाग देगे और परिमान का भाग देगी तो वह मान जाएगा एकांक सदिस्स और एकांक सदिस्स के牙द में आपके पास यह ही आए तो यह हो जारेंगी डिको जे तो यह जिए तो यह दिकनत में समध्ध हो गया दिकोजियों में मिन आपस भी होता है क्या सबंद्स होता है देखो दिख थूच्ब्स की वर्बोगों की वर्गों थे कितना होता है एक हो था यह दिक्कोजाओं में आपस में समंद्ध होता है दिक अनुपात और दिक्कोजाओं में तो यह समंद्ध लिखा हुआ है कि कोस अलफा यह कोस अलफा कोस बीटा और को से गमा और एक कर सकते हैं अगर आपने दिक्कोजाओं को एल m or n से विक्ट किया है तो जो दिक्षा चाहिएक समन और यह लिए देकर से पूछा जाएगा इसके निकाली कैने का लिए या फिर आप से दिक नुपात डाइक्ट इक पूछेगा इसकी को जब दांसे देखिना दिक नुपात और ये सेम चीजे अगले चेप्टर में दुबारा साने वाली है आपके दिखकोजे और दिकनुपात इन में आपस में समन्द यह सब कुछा आने वाला है इस समन्द से हम क्या कर सकते हैं क्या ऐसा पर सुनी पूछा जा सकता है जैसे को सल्फा हो भी दिखकोजा को स्बीटा और को से सब्सक्राइब ऑघि happens in diesem में से आपको यह वह पूछा जा सकता है कि आपको बिछली सब्सक्राइब यालिख पोel तीजिए फोगर जनिकल सकते हैं यां फिर चेवल आपको दो दिकोंड़ेगा ऐब दिक कून दे कोन बनाता है मने कौन दिया मने दिखोजें निवे और जो सबंदी से तीनों एक्चों के साथ चोल मनाता उसको हम दिख कौन कहते हैं तो यह दिक को नहां आपके पास डारेक्शन एंगल यह है दिकand को अगर आप से पुचह सक गश्या तो गश्या की कलिए इन लाइगे इन चॉरुं की पुज्या होगा कौस्स तो यह हो ज Rob ओस तर दिसके लिए निकाल भॉस प्रतारी से का लोरा चूरिए निकालों तो कोस्ति इसको हो जाएगा अटर टी तीन बठादो पाता इ सक एपटा अडर्णशी मैं और यह एक बठा अब करक्षित है तो आप सिरफ पॉस्प लगाना है था challenging देखो जाएंगे तो यह है दिख कोंड और दिकोंट है अ Baron अब देखो हम देखेंगे त्रूजू का स्यरी सधीसे कई सबहागे कि दो सभी सोगा योग कैसे किया जाता है दो संथीक्राइब कुछ किया जाता है यह सब वापन देखेंगे तो देखेंगे सदेसों के यो का त्रिबूज नीम क्या या आगे जो तीन चार्ट उपिक हो रहे हैं वह हम नेक्स क्लास में देखेंगे थैंक्यों पस्टें आझे और रहे हैं वह बाहे सदेखेंगे सदेखेंगे युट थैंक्यों चेखेंगे हैं किया रहाव ए पाह ताहा याओ